हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करेंगे अबाउट द executive. हम लोगों ने पढ़ा था पिछले वीडियो में कि जो lok sabha के मेंबर्स होते हैं उनको हम डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं, यानी कि जो हमें लगता है हमारे विशेस को फुलफिल कर सकते हैं और जैसे हम चाहें वैसा लॉ बनाएंगे तो हम उनको वोट करते हैं। और lok sabha में उन्हीं की गवर्नमेंट बनेगी जो एटलीस्ट 272 सीट्स जीती हो lok sabha में। जैसे लास्ट 2019 के lok sabha इलेक्शन में 303 सीट्स मिली, इसलिए बीजेपी की गवर्नमेंट बनी थी। और 2009 की lok sabha इलेक्शन में किसी भी party की 272 सीट्स नहीं आई थी। ऐसे में कैसे मनमोहन सिंह prime minister बन गए थे? हुआ ये था कि बहुत सी party मिली कांग्रेस के साथ और उन्होंने गवर्नमेंट बनाई। ऐसी गवर्नमेंट को कोएलिशन गवर्नमेंट कहते हैं। मतलब डिपेंडिंग अपॉन कौन सी party को ओवरऑल lok sabha में ज्यादा सीट्स मिलती हैं वो party गवर्नमेंट बनाती है। तो गवर्नमेंट बनाने के बाद क्या करते हैं वो, उनको कंट्री के लिए लॉज और पॉलिसीज बनानी होती हैं। parliament में वो लॉज बनाते हैं और फिर उसको इम्प्लीमेंट भी करते हैं। तो कोई भी कंट्री रन करने के लिए बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर देखना होता है, health, social welfare, education, agriculture और भी बहुत सारी चीज़ें। तो ये सब चीज़ें अच्छे से हो, इसलिए इन सब कामों के लिए अलग-अलग मिनिस्ट्री बनाई है कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, एजुकेशन से रिलेटेड मैटर्स देखेगी, ministry of agriculture and farmers welfare उनसे रिलेटेड चीज़ें देखेगी। ये सब करके हमने काम को इजीली बांटा है। तो Prime Minister तो हेड होते हैं गवर्नमेंट के, उनके साथ और भी मेंबर्स होते हैं जो उनकी हेल्प करते हैं गवर्नमेंट रन करने में। और ये जो मेंबर्स होते हैं उनको Prime Minister कोई मिनिस्ट्री देते हैं ताकि वो उसको अच्छे से रन कर सकें। तो कोई भी मिनिस्ट्री में जो मेन लीडर होता है वो होता है minister. Political and permanent executive. Executive दो तरह के होते हैं। पहले जिनको कि लोगों ने इलेक्ट किया है, जैसे हमारे pm और सारे ministers. तो क्या ये हमेशा के लिए मिनिस्टर रहते हैं? बिल्कुल नहीं, ये बदलते रहते हैं। जिसकी भी lok sabha में गवर्नमेंट बनती है वही लोग अपना मिनिस्टर बनाते हैं। जैसे अगर कांग्रेस की गवर्नमेंट बनेगी तो वो कांग्रेस के लोगों को ministers बनाएंगे और जब बीजेपी की गवर्नमेंट आएगी तो वो बीजेपी के लोगों को ministers बनाएंगे। मतलब ministers चेंज होते रहते हैं डिपेंडिंग अपॉन कौन सी party पावर में है। इनको political executive कहते हैं। दूसरी कैटेगरी के लोग लॉन्ग टर्म के लिए होते हैं। इनको permanent executive या सिविल सर्वेंट्स कहते हैं। ये वो लोग होते हैं जो पढ़ाई करके यूपीएससी का एग्ज़ाम क्लियर करके आए हुए हैं।
तो भले ही रूलिंग party चेंज हो जाए और उनकी जगह दूसरे political Executive आ जाए, पर permanent Executive नहीं चेंज होते। ये political Executive के अंडर काम करते हैं और उनकी हेल्प करते हैं डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन में। कैसे? Let's see. देखो, कोई भी मिनिस्ट्री का लीडर होता है मिनिस्टर, पर ऐसा तो नहीं है ना कि मिनिस्ट्री में सिर्फ मिनिस्टर होंगे, बहुत से और लोग भी होते हैं जो मिनिस्टर की हेल्प करते हैं। सेक्रेटरी होते हैं जो ministers को बताते हैं अबाउट द इम्पोर्टेंट स्टफ जो कि उस मिनिस्ट्री से रिलेटेड है। यानी हर मिनिस्ट्री में सेक्रेटरी होता है और जॉइंट सेक्रेटरी भी होते हैं। यानी सेक्रेटरी मिनिस्टर को बताते हैं about the various things related to the ministry, और मिनिस्टर के ऊपर है कि क्या डिसीजन लेना है और क्या नहीं लेना। तो आपको नहीं लगता कि सिविल सर्वेंट जिसके पास ज़्यादा नॉलेज है, ज़्यादा इंफॉर्मेशन है अबाउट हिज वर्क, तो उनके पास ज़्यादा पावर्स होनी चाहिए, ना कि किसी मिनिस्टर के पास। मे बी मिनिस्टर ने पढ़ाई भी ना की हो, तो वो कंट्री के लिए सही डिसीजन कैसे ले सकते हैं? स्पेशली कुछ मिनिस्ट्रीज में, जैसे डिफेंस हो गई या इंडस्ट्री से रिलेटेड या हेल्थ, science एंड टेक्नोलॉजी, जिसमें आपको अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए डिसीजन लेने के लिए, तो सब काम में फाइनल डिसीजन ministers ही क्यों ले सकता है? रीजन बहुत सिंपल है। मिनिस्टर बना कैसे? क्योंकि उसकी party पावर में आई। party पावर में क्यों आई? क्योंकि लोगों ने वोट दिया उनकी party को, तो लोगों का सपोर्ट मिला है उनको, और डेमोक्रेसी में लोगों का पावर सर्वोपरि है। तो क्योंकि मिनिस्टर लोगों द्वारा चुना गया है, इसलिए उसके पास पावर है वो डिसीजन लेने का जो उसको लगता है कि सही है और लोग यही चाहते हैं। तो अगर डिसीजन अच्छा लगा लोगों को तो, तो अच्छी बात है, क्योंकि डेमोक्रेसी में लोगों की ही बात मानी चाहिए। और अगर लोगों को ये डिसीजन अच्छा नहीं लगा तो अगली बार एनीवेज उनको वोट नहीं मिलेगा। तो जो भी काम करता है गवर्नमेंट के अंदर, इन सबको executive कहते हैं, क्योंकि ये सारे काम एग्जीक्यूट करते हैं जो भी उनको गवर्नमेंट से मिले हैं। जब भी हम गवर्नमेंट की बात करते हैं तो हम executive की ही बात कर रहे होते हैं। Prime minister and council of ministers. Prime minister के बारे में आप सब जानते होंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे सारे इंस्टीट्यूशंस में। बट हम Prime Minister डायरेक्टली नहीं चुनते, जो president होते हैं वो अपॉइंट करते हैं Prime Minister को। पर ऐसा नहीं है कि president जिसको चाहे उसको Prime Minister बना दे। President उसको pm बनाते हैं जो lok sabha में सबसे ज़्यादा सीट्स जीत के आए हैं, या तो मेजॉरिटी party या फिर अगर बहुत सी party ने कोलिशन गवर्नमेंट बनाई है तो उन सारों को जो भी लीडर चाहिए एज pm उसको ही president Prime Minister बनाता है। तो Prime Minister का कोई टर्म नहीं होता कि कितने सालों तक वो Prime Minister रह सकते हैं। वो तब तक Prime Minister रह सकते हैं जब तक उनको lok sabha में मेजॉरिटी ऑफ मेंबर्स का सपोर्ट हो। जब Prime Minister अपॉइंट हो जाता है उसके बाद president और ministers को अपॉइंट करते हैं, जिसको भी Prime minister advice करता है। तो ये जो मिनिस्टर हैं इन सबको ऑफिशियली council of ministers कहते हैं। इस council of ministers में लगभग 60 से 80 लोग होते हैं। कौन-कौन होते हैं इसके अंदर? Let's see. Cabinet ministers, ये एकदम टॉप वाले लीडर्स होते हैं party के। मोस्टली council of ministers के जो भी डिसीजन होते हैं उनको cabinet ministers ही लेते हैं। इसमें लगभग 25 मेंबर्स होते हैं। Minister of state with independent charge, ये वो ministers होते हैं जिनको कि नॉट सो इम्पॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज दे दी जाती हैं। ये cabinet मीटिंग्स में तभी पार्टिसिपेट कर पाते हैं जब इनको इनविटेशन मिलता है। मिनिस्टर ऑफ स्टेट, ये वो ministers होते हैं जिनको कि cabinet ministers को असिस्ट करने के लिए रखा गया है। और क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है कि ये सारे ministers डेली साथ में मिलें और डिस्कस करें अबाउट इम्पॉर्टेंट स्टफ, इसलिए मोस्टली जो डिसीजन होते हैं वो cabinet मीटिंग्स में लिए जाते हैं। इसलिए पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को cabinet फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट भी कहते हैं। cabinet एक टीम की तरह काम करती है, यानी मेंबर्स के अपनी अलग-अलग व्यूज हो सकते हैं और भले ही उनको cabinet का डिसीजन अच्छा नहीं लगे बट स्टिल उनको cabinet के साथ काम करना पड़ेगा और कोई भी मिनिस्टर गवर्नमेंट के डिसीजन को ओपनली क्रिटिसाइज नहीं कर सकते। तो जैसे मिनिस्ट्रीज में सेक्रेटरीज ministers को बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन देते हैं ताकि ministers सही डिसीजन ले सके, सेम वैसे ही cabinet एज अ टीम उनको भी cabinet सेक्रेटरी असिस्ट करते हैं। Powers of prime minister, constitution में इतना कुछ नहीं लिखा है कि क्या पावर है Prime Minister के या council of ministers के, बट क्योंकि Prime Minister हेड है गवर्नमेंट के तो उनके पास बहुत सारे पावर्स हैं। वो cabinet मीटिंग्स के चेयरमैन होते हैं, वो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के काम को कोऑर्डिनेट करते हैं। अगर डिपार्टमेंट के बीच में कुछ मतभेद है तो उसको Prime Minister सॉल्व करते हैं और उनका डिसीजन फाइनल होता है। सारे मिनिस्ट्रीज को वो सुपरवाइज करते हैं, सारे ministers को वो लीड करते हैं, Prime Minister डिस्ट्रीब्यूट करते हैं या फिर रीडिस्ट्रीब्यूट करते हैं काम अलग-अलग ministers को। उनके पास पावर है कि किसी भी मिनिस्टर को हटा सकते हैं और अगर Prime Minister ने रिजाइन किया तो सारे council of ministers को भी रिजाइन करना पड़ेगा। तो parliament का लीडर कौन होता है? Prime Minister. और गवर्नमेंट का लीडर कौन होता है? Prime Minister. और cabinet का लीडर कौन होता है? Prime Minister. इसकी वजह से Prime Minister parliament और गवर्नमेंट दोनों को कंट्रोल करते हैं और इसलिए पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को prime ministerial form of government भी बोलते हैं। जवाहरलाल नेहरू इंडिया के पहले Prime Minister, उनका लोगों पे बहुत इन्फ्लुएंस था जिसकी वजह से उनके पास भी काफ़ी पावर्स थी। इंदिरा गांधी भी बहुत पावरफुल लीडर थी अपने टाइम की।
ये इन्फ्लुएंस इस बात से भी होता है कि Prime Minister की पर्सनालिटी कैसी है। पिछले सालों में क्या होता था कि जो Prime Minister होते थे इतने ज़्यादा इन्फ्लुएंस नहीं कर पाते थे और ज़्यादातर उस टाइम पे कोलिशन गवर्नमेंट बन रही थी और कोलिशन में होने की वजह से Prime Minister के पास वैसे भी इतने पावर्स नहीं हो पाते क्योंकि कोई भी डिसीजन वो खुद की मर्जी से नहीं ले सकते हैं। उनको अलग अलग party से बात करनी पड़ेगी, उनका व्यू भी जाना पड़ेगा क्योंकि जो भी उनकी गवर्नमेंट बनी है वो उन, उस party, दूसरी party की मदद से बनी है। और अगर वो नहीं पूछेंगे, वो अपने आप से डिसीजन लेंगे तो उनको उस party का सपोर्ट नहीं मिलेगा और गवर्नमेंट गिर जानी है। So after a much long time अभी के समय पे we have a prime minister जिनकी इतनी ज़्यादा आउटरीच है, लोगों में काफ़ी इन्फ्लुएंस है, क्योंकि उनको कोलिशन गवर्नमेंट नहीं बनानी पड़ रही है, वो लोगों के वोट की वजह से आए हैं और इसीलिए उन्होंने बहुत सारे टफ डिसीजंस भी लिए हैं। The president so prime minister government का हेड होता है और president स्टेट का हेड होता है। President के पास नॉमिनल पावर्स होती हैं। हमारे president की पावर्स लंदन की क्वीन के जैसी हैं, सेरेमोनियल मतलब दिखाने के लिए पावर्स हैं, बाकी कोई रियल में पावर्स नहीं है। President सारे इंस्टीट्यूशंस की फंक्शनिंग देखते हैं ताकि सारी चीज़ें अच्छे से होती रहें। President को हम लोग डायरेक्टली इलेक्ट नहीं करते, जिन मेंबर्स को हमने इलेक्ट किया था parliament के लिए और लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए, वही लोग इलेक्ट करते हैं president को। तो president उतने पॉपुलर नहीं हो पाते जितना कि Prime Minister होते हैं और ये इंश्योर करता है कि ये एक नॉमिनल executive की तरह काम करें। सोचो अगर Prime Minister और president दोनों को लोग इलेक्ट कर रहे होते तो क्या होता, उन दोनों में कंपटीशन होता कि मैं ज़्यादा पावरफुल हूँ, नहीं मैं पावरफुल हूँ। तो ऐसे केस में बेटर है कि president का इलेक्शन इनडायरेक्टली होता है। President के पावर्स क्या होते हैं, अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन में देखोगे तो आपको लगेगा कि president तो बड़ा पावरफुल है, वो तो सब कर सकते हैं, सारी गवर्नमेंट एक्टिविटीज़ में उनका नाम आता है, कोई भी लॉ या मेजर पॉलिसी डिसीजन अगर गवर्नमेंट लेती है उसमें भी उन्हीं का नाम रहता है। मेजर अपॉइंटमेंट जो होती है कंट्री में, जैसे chief justice of India, supreme court के जजेस की, हाई कोर्ट के जजेस की, स्टेट के गवर्नर की, इलेक्शन कमिश्नर्स, दूसरी कंट्री के लिए जो एम्बेसडर्स हम भेजते हैं वो भी उन्हीं के नाम पे होती है। इंटरनेशनल ट्रीटीज़ और अग्रीमेंट्स भी उन्हीं के नाम पे होते हैं। वो आर्म्ड फोर्सेस के भी सुप्रीम कमांडर हैं। बट हमें ये पता होना चाहिए कि president की सारी पावर सिर्फ council of ministers की एडवाइस पे ही ले सकते हैं, यानी president जो भी डिसीजन लेते हैं वो council of ministers उनको बताते हैं कि ऐसा करो और ऐसा नहीं करो। पर अगर president को लगता है कि कोई एडवाइस जो उनको council of minister दे रहे हैं वो एडवाइस सही नहीं है तो वो उनको एडवाइस रिकंसिडर करने के लिए बोल सकते हैं। बट अगर council of ministers ने वापस से president को सेम एडवाइस दे दी तो president को उनकी बात माननी पड़ेगी। सिमिलरली अगर कोई बिल पास होके आया है parliament से तो वो president की असेंट के बाद ही लॉ बन सकता है। president ये कर सकते हैं कि बिल को डिले करें या फिर ये कर सकते हैं कि parliament को रिकंसिडरेशन के लिए भेज सकते हैं। बट अगर parliament ने दोबारा बिल पास कर दिया और बिल पास करके भेजा president के पास, तो अब की बार president को बिल को एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। तो president क्या कुछ खुद कर भी सकते हैं या नहीं? वेल, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो president अपने आप करते हैं, वो है prime minister अपॉइंट करना। अगर मेजॉरिटी party या कोलिशन ने मिल के गवर्नमेंट बनाई तब तो उनके मोस्ट पॉपुलर लीडर होंगे, वो बनेंगे prime minister. बट जब कोई भी party की मेजॉरिटी नहीं हो पाती lok sabha में, तब president अपनी डिस्क्रिशन यूज करते हैं। president की ओपिनियन में उनको जो भी लगता है जिसको मेजॉरिटी सपोर्ट मिल सकता है वो उसको prime minister अपॉइंट कर सकते हैं। बट उनको एक टाइम लिमिट बताते हैं कि इतने टाइम तक आपको प्रूव करना पड़ेगा कि आपको मेजॉरिटी सपोर्ट है lok sabha में। Well, it's too much information I guess. So अगर आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम हो, इस executive के पार्ट में कोई प्रॉब्लम हो, just write down in the comment section. And thank you so much for watching the video. Have a great day. Bye.